गाइस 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 क्लाइंट की वीडियो एक घंटे में देनी है, ठीक है? रेडी चलो। चलो जी डन बहुत बढ़िया ग्रेट यार, मजा आ गया यार। चलो टाइम पे क्लैपिंग यार। सो, अभी हमने जस्ट एक प्रोजेक्ट कंप्लीट किया अपने क्लाइंट का, और सच में कम टाइम में अगर आपने अपने क्लाइंट को वीडियो डिलीवर कर दी तो उसकी मजे ही कुछ और है, और तभी मजा आता है टीम वर्क करने का। लेकिन आप अपने घर से फ्रीलांसिंग कर सकते हो और Video Editing में अच्छा पैसा बना सकते हो, बट उसके लिए आपको ये पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी, कंप्लीट समझ जाओगे आप। तो चलिए वीडियो देखते हैं।
तो देखो जी, सीधा सा हिसाब है कि 2024 में अगर वीडियो एडिटर बनना है ना, तो सबसे पहले तो ये ग्रोइंग इंडस्ट्री है। उसके पीछे सेवरल रीजंस है। सबसे पहला है इंटरनेट का ग्रो करना और उसमें भी ज़्यादा वीडियो पेनिट्रेशन बढ़ना। आज कोई भी चीज़ अगर सर्च की जाती है ना, तो लोग गूगल से ज़्यादा यूट्यूब पे सर्च करते हैं, और यूट्यूब पे क्या आ रहा है? वीडियो। दो सबसे मेजर फैक्टर है, एक है लॉन्ग वीडियो, एक है शॉर्ट वीडियो। मैं सात साल से यूट्यूब पे वीडियो बना रहा हूँ और शुरुआत के जितने भी तीन साढ़े तीन साल के वीडियो एडिट है ना, वो मैंने खुद एडिट करे हैं। ये रियलिटी है। और एडिट करने के साथ साथ जब मैं देखता था कि यार बहुत सारे यूट्यूबर जो फ्रीलांसिंग पे भी वर्क करते थे, तो मैंने भी सोचा कि क्यों ना मेरे अंदर एक हुनर है और मैं भी इस चीज़ को करूँ। ये बात रियलिटी है ना जी, सबने करना शुरू करा। तो एज अ करियर आपके पास अभी कोई स्किल नहीं है, लेकिन आपको वीडियो एडिटर बनना है, तो पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाऊंगा। अब ना ही सिर्फ डिजिटल, अब आप सोचो टेलीविजन, कॉर्पोरेट्स, एडवर्टीजमेंट, कम्युनिकेशंस, जितनी भी चीजें हैं ना, इन सब में वीडियो एडिटर की रिक्वायरमेंट है। होता क्या है, हम सब कहते हैं यार मुझे वीडियो एडिटर बनना है, मुझे फ्रीलांसिंग करना है, बट आपके अंदर स्किल तो आना चाहिए ना। सिर्फ क्या स्किल? आपको Video Editing की स्किल चाहिए। अब इन स्किल के लिए ना सबसे पहले कुछ चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि आज ना मैं आपको प्रैक्टिकल बताने वाला हूँ जो मेरे ऑफिस में चलता है। आज हम महीने का दो से ढाई लाख रुपए इस ऑफिस में फ्रीलांसिंग Video Editing करके Earn करते हैं, क्योंकि बहुत सारे क्लाइंट हैं जिनके यहाँ मेरी वीडियो ऑफिस में एडिट होती है। मैं नहीं करता, लेकिन मैं खुद एक पहले फ्रीलांसर था, फिर मैंने लोगों को हायर करे, अब मैं उनसे काम करवाता हूँ। तो बहुत सिंपल तरीका है, ये भी आगे फ्यूचर में आप भी करेंगे। तो सबसे पहले क्या है, पहले ना बहुत बड़ा सॉफ्टवेयर चाहिए होता था, बहुत बड़ी पीसी चाहिए होती थी, आपको लैपटॉप भी हाई कॉन्फ़िगरेशन चाहिए होता था, तब जाके आप एडिटर बनते थे। मतलब आपको पहले एडोब प्रीमियर प्रो चाहिए, दूसरा अगर आपके पास मैक है तो सर आपको चाहिए फाइनल कट प्रो। मतलब इन दो सॉफ्टवेयर का पहले बहुत बोलबाला था। और उसके बाद आफ्टर इफेक्ट, मतलब इफेक्ट्स डालना हुआ वीडियो में, तो ये तीन चीज़ें ना बड़ी बोलबाला था। मतलब दो लोग विंग बटे हुए थे, एक जो थोड़े अमीर क्लास वाले थे, सर हम तो फाइनल कट प्रो चलाते हैं, एप्पल वाले हैं जी। एक है भैया हमारे पास बीस्ट कंप्यूटर है, हम तो एडोब प्रीमियर प्रो के साथ काम करते हैं, आफ्टर इफेक्ट इसमें है भैया, सब कुछ कर लेंगे। ये दो गुट बटा हुआ था। लेकिन रिवोल्यूशन जब आया डिजिटल का तो ज़रूरत बढ़ी, और ज़रूरत बढ़ने के साथ साथ बड़ी बड़ी सैप कंपनियां जो टेक की कंपनी थी, उन्होंने सॉफ्टवेयर बनाने दिया मोबाइल में। आज मोबाइल के बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं जो बड़े बड़े सॉफ्टवेयर्स का तूती बोल देते हैं भाई साहब। सबसे पहला है वी एन एडिटर।
दूसरा है काइन मास्टर, तीसरा है कैपकट। ये जो सॉफ्टवेयर्स हैं इनमें से कोई एक आप सीख लीजिए बस। उसके बाद लैपटॉप, अगर आपके पास बेसिक है लैपटॉप वाला, बहुत ज़्यादा हाई कॉन्फ़िगरेशन नहीं है, फिर भी आपको अच्छी एडिटिंग करनी है, तो सबसे बढ़िया सॉफ्टवेयर है फिल्मोरा। फिल्मोरा आज के टाइम पे सच में लैपटॉप पे यूज करने के लिए मुझे लगता है one of the best software में से एक है। और यूट्यूब के 40% जो यूट्यूबर पॉपुलर हो चुके हैं, जो मोबाइल से उठ के लैपटॉप पे आ चुके हैं, तो वो मोबाइल में एडिट ना करके वो लैपटॉप पे फिल्मोरा में आज भी एडिट करते हैं। ये रियलिटी है, मैं आपको बताता हूँ। अब आपके पास वर्क प्रोजेक्ट कैसा आएगा, सर क्या सीखूं? तो जब आपने एक एडिटिंग सीख ली, एडिटिंग में देखिए बहुत बेसिक बेसिक चीज़ें हैं। मेरे ऑफिस में ये जो लोगों के जॉब एप्लीकेशन के आते हैं सब फेल हो जाते हैं बेचारे। मैं चार पांच सवाल पूछता हूँ। पहला, कट लगाना। कोई भी वीडियो दे देता हूँ रफ कट। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं बोल रहा हूँ और मैंने ऐसे किया और फिर मैंने बोलना स्टार्ट किया, तो ये जो ब्लूअर था ये पार्ट कटना चाहिए। ये कितना फिनिशिंग से कटेगा ना, तो सबसे पहला है रफ कट। अगर आपने एक कट लगाना सीख लिया तो समझ लो आप एडिटर बन चुके हो। ये पहली चीज है, सबसे बेसिक सेंस है एडिटिंग की, राइट। उसके बाद दूसरी है क्रिएटिविटी। देखिए एडिटिंग का मतलब ये नहीं कि आप, मैं नॉर्मल वीडियो बना रहा हूं, आप मुझे बार बार ऊपर नीचे ऊपर नीचे, यस मेरे गर्दन को घुमा के इधर पीछे की तरफ कर देंगे, है ना, मेरा हाथ ऐसे ऐसे चलने लगेगा अपने आप। ये कोई एडिटिंग नहीं है। एडिटिंग है एक क्रिएटिविटी। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि एडिटर जो है ना वो एक सबसे बड़ा डायरेक्टर होता है जो पूरी वीडियो को एक अच्छे स्किल में कन्वर्ट करता है। तो आपके पास एक वीडियो का कट का सेंस होना चाहिए, कलर ग्रेडिंग का सेंस होना चाहिए कि वीडियो में, जैसे अभी मैं आपको दिखाऊं इस वीडियो में देखिए कलर ग्रेडिंग वन टू थ्री, ये जो आप तीन कलर ग्रेडिंग देखिए, ये सेंस आपको होना चाहिए कि किस जगह पे आप बैठे हैं। पता चला आप आ, वादियों में बैठे हैं और ग्रीन कलर पत्तों में होना चाहिए और आप कोई और कलर डाल रहे हैं, तो कलर का सेंस होना चाहिए आपके पास एडिटिंग का, राइट। ये चीज़ें होने के बाद म्यूजिक इज मोर इंपॉर्टेंट. अगर आपने म्यूजिक की भी सेंस ले लेना कि किस जगह पे कौन सा म्यूजिक चाहिए, किस जगह पे हाई होना चाहिए, लो होना चाहिए, तो समझ लो आप नाइन्टी परसेंट एडिटर बन चुके हो। और उसके बाद दस परसेंट जो आगे आपको चाहिए ना, वो है क्रिएटिविटी में इन्हेंस करना। क्रिएटिविटी कैसी कि भैया सामने वाले का टेस्ट कैसा है, है ना। कुछ लोगों को बस सिंपल वीडियो चाहिए, कुछ लोगों को अफलातू चाहिए, तो सामने वाले का जब टेस्ट आप थोड़ा समझ लोगे तो उस हिसाब से आपको एडिटर बनना है। बाकी जितने भी सॉफ्टवेयर टूल सब सीख के रखो, जूम, स्पीड, है ना, टेक्स्ट लिखना, फ्लिप करना, फिल्टर लगाना, ये सब चीज़ें बड़ी आसान है जी, मैं आपको बता देता हूँ। दिन भर मैं करता हूँ। आज भी ना मैं अपने वीएन पे आप जितनी वीडियो देखते हो ना जो Instagram पे आती है, मैं तो उसमें से एट्टी परसेंट खुद ही काट लेता हूँ। मैं सोचता हूँ यार जब तक मैं अपनी टीम को दूंगा बेचारे उनका काम डिस्टर्ब होगा, खुद ही फटाफट फटाफट कर लेता हूँ। तो आपको आना चाहिए, राइट। यही है सबसे बड़ी एडिटिंग इस सेंस। अब आपने ये चीज़ सीख ली ना, तो अब आपको चाहिए पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो क्या होता है कि भैया किस तरीके से मेरा मेरे पास एक बकेट में आ जाए कि लोग मेरे को देख के बोले हाँ यार इससे काम करवाना चाहिए। तो पोर्टफोलियो बनाने के लिए सबसे पहले जहाँ भी यूट्यूबर मिल जाए, कोई प्रोडक्शन हाउस मिल जाए, वहाँ पे एडिटिंग का इंटर्नशिप कर लो। गाली मिलेगी, बदतमीज होते हैं प्रोडक्शन हाउस वाले, यूट्यूबर बड़े शरीफ होते हैं। हमारे ऑफिस में आ जाइए, आज तक कोई किसी से बदतमीजी से बात नहीं करता, बदतमीजी इन द सेंस गाली गलौज नहीं करता। बदतमीजी हर जगह होती है, मजे हर जगह लिए जाते हैं, इंजॉयमेंट हर जगह होता है, लेकिन गाली गलौज नहीं होती। मुझे लगता है कि प्रोडक्शन हाउस वगैरह में ना लोग आपस में एक दूसरे को, छोटे को तो खासकर वो करते हैं, तो अगर आपको यूट्यूबर कोई मिल जाए वहाँ इंटर्नशिप कर लीजिए। अगर आपने यूट्यूबर के पास एक साल की इंटर्नशिप कर ली तो आपके अंदर एडिटिंग के साथ साथ यूट्यूब पे ग्रो कैसे करना है उसका भी सेंस हो जाएगा। हमारे पास बहुत सारे ऐसे ऐसे एडिटर आते हैं जो आते हैं, कहाँ पे काम करते हैं और खुद का जाके अपना चैनल बनाते हैं और बहुत बढ़िया चलता है उनका चैनल। तो कितनी अच्छी बात है कि जब आप यूट्यूबर के यहाँ इंटर्नशिप करेंगे तो आप नई नई चीज़ें सीख लेंगे। लेकिन ज़रूरी नहीं यूट्यूबर कोई प्रोडक्शन हाउस मिल जाए, है ना, कहीं भी आप एक साल का इंटर्नशिप कर लीजिए, उसमें आपको सात से आठ हज़ार रुपये महीना वो देगा। उसके बाद आप क्या करिए, एक साल करने के दौरान अब फ्रीलांसिंग पे जितने भी वेबसाइट है, चाहे अपवर्क हो, फाइवर हो, राइट, पेपर जॉब हो, यहाँ पे आप अप्लाई करके आप ना गिग्स बनाना शुरू करिए, कम पैसों में एडिटिंग करिए। एक टाइम आएगा एक से डेढ़ साल बाद जब आप यूट्यूबर की वीडियो एडिट करने लगेंगे, रील्स एडिट करने लगेंगे, कॉर्पोरेट की वीडियो एडिट करने लगेंगे। मैं बोलूँगा शादी वादी का वीडियो ना एक अलग जोन होता है, तो उसमें मत घुसना, है ना। लेकिन अगर आप ऐसे short video, short film edit करने लगेंगे ना, पर आवर के आप आराम से तीन से चार हज़ार रुपये Earn कर सकते हो। और ये रियलिटी है साहब आगे चल के। तो अगर आपने इस तरीके से काम करना शुरू किया, you kill the job. मैं आपको बता देता हूं सिंपल तरीका, आज भी अगर आप एक अच्छे एडिटर हैं ना, बिहार, यूपी, कहीं भी, तो आप जुड़ सकते हैं अच्छे एडिटर। लेकिन लोग मुझे मेल करते हैं, लेकिन मुझे दिख के समझ आता है यार अभी लड़का ना तो कहीं इंटर्नशिप किया है ना कुछ, मैं चार पांच यूट्यूब पे खुद वीडियो डाली थी, नहीं चली, एडिटर बन गया ना। एडिटर ही बनना है, ये सेंस होना चाहिए आपके पास। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं, क्योंकि मैंने सात साल से एडिटिंग करी है, इतने सारे एडिटर्स की मैंने हायरिंग करी है, मैंने इतने सारे इंटरव्यूज लिए हैं, जब मुझे समझ है कि मुझे कैसा एडिटर चाहिए। आपको क्या लगता है कि मेरे इस ऑफिस में तिर्रम खा एडिटर आए होंगे? बिल्कुल भी गलत। जितने भी आज तक एडिटर मेरे ऑफिस में आए हैं सब बेसिक स्किल वाले आए थे, जिसको बस कट लगाना आता है, थोड़ा बहुत इधर उधर करना आता है। लेकिन धीरे धीरे जब वो यहाँ आए तो यहाँ उन्होंने हमारी क्रिएटिविटी के साथ मिलके अपनी स्किल्स को बहुत इन्हेंस कर लिया। तो अगर आप इस तरीके से एडिटर बनना चाहते हो भाई, तो आप डेली के आराम से आवरली बेसिस पे तीन से चार हज़ार रुपये Earn कर सकते हो। हाँ, ये बात अलग है कि आप बारह घंटे काम नहीं कर सकते इस जोन में, है ना। आप डेली के दो से ढाई घंटे ही काम कर सकते हो, मतलब डे के आप पाँच से छः हज़ार रुपये आराम से Earn कर सकते हो। और कितनी अच्छी बात है कि आप बिहार में अपने मम्मी पापा के घर में बैठ के और मोबाइल से, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपको चाहिए एकदम बहुत बड़ा मैक चाहिए, जो मेरे मैक बाजू में रखा हुआ है, बहुत मेरे ऑफिस में जो तीन तीन चार बड़े बड़े हैवी पीसी रखे हुए हैं, ये चाहिए ना। सिर्फ मोबाइल अगर आपके पास है ना बीस से बाईस हज़ार वाला, उसमें आपको क्या रखना है, कैपकट रख लेना है, वीएन रख लेना है, फिल्मोरा गो रख लेना है, या नॉर्मल लैपटॉप है तो फिल्मोरा रख लेना है। और ये सब चीज़ें ना हम बहुत हज़ार रुपये में ना, हज़ार रुपये में आप जो नंबर कॉल करोगे ना तो हम तो कंप्लीट यूट्यूब का पैकेज देते हैं, लेकिन हम सिर्फ एडिटिंग भी कोर्स दे देते हैं लोगों को कि लोग सीखिए और एडिटर बनिए।
ये रियलिटी है। तो आप ये सीख के ना आप एडिटर बन सकते हो। कोई सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट नहीं है भाई साहब। मैंने आज तक बड़े बड़े इंस्टीट्यूट का नाम लिया, मैंने उसको पहले भगाया, उसमें आता ही नहीं है ना स्किल। वहां पे एक नकली पोर्टफोलियो बनवा देते हैं, वही लेके घूमते हैं, सब पकड़े जाओगे दो मिनट में। सर्टिफिकेट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपकी स्किल की रिक्वायरमेंट है। और मैंने सिर्फ हज़ार रुपये में ये कोर्स करवा रहा हूँ, तो अगर आप करना चाहते हो तो करो, नहीं तो नहीं। यूट्यूब पे ना बहुत सारी वीडियो है, समय है ना, आप देखो। मैं यहाँ कोर्स बेचने नहीं आया, मैं आपको बताने आया हूँ कि एडिटिंग का बहुत बड़ा करियर है। अगर आप करना चाहते हो करो, लेकिन समझ नहीं आ रहा सर कहाँ से करूँ वी एन कैपकट मोबाइल में सीखने का, तो टीम को कॉल कर लेना, जो नंबर गिवन है, ये आपको एडिटिंग का कोर्स दे देंगे सिर्फ हज़ार रुपये में। लेकिन बनो मेरे भाई, क्योंकि फ्यूचर है। आपको ब्रेन ड्रेन नहीं करना पड़ेगा, दिल्ली पंजाब कलकत्ता नहीं घूमना पड़ेगा। आप घर में बैठे बैठे आप सबकी एडिटिंग कर सकते हो और घर वाले बोलेंगे यार ये सही है, हमारा बेटा हमारे साथ है और पैसे कमा रहा है। दुनिया की सबसे बड़ी खुशी है मेरे भाई, ये मैं आपको बता देता हूँ। I hope ये वीडियो अच्छा लगा होगा। नए हो ना भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, और पुराने हो ना तो नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियोस रेगुलर आपके लिए लाता रहूंगा। Thank you so much.